हेलो फैंट मेरा नाम है सैफखान आपका स्वागत है मेरे चैनल अपना में तो मैं आज बात करूँगा प्रभास की मोस्ट अवेटर मुवी अधिपुरूस अधिपुरूस का ट्रीजर वीडियो कब आ रहा है इसके बाने मैं बता हूंगा प्लीज वीडियो को लास तक बने करेगा और चैनल पेहने तो सब्सक्राइब करेगा सपोर्ड करेगा तो मैं आज बात करूँगा अधिपुरूस अधिपुरूस मुवी का ट्रीजर कब आ रहा है तो इसका ट्रीजर आ रहा है आपको तीन अफ्टूदा को देखने को मिल जाएगा और आते ही यह ट्रीजर रिक्वार पना रहा है क्योंकि इसका वेट काफी टाइम से हो रहा है तो कि यह बहुत ही बजट मुवी का बजट सुनके आप शौक रहेंगे कि इसका बजट पांसो करोड से उपर का बज़र है तो इस मुवी का लेवली अलग होने वाला है हर एक शौट परफेक्ट होने प्रभास में बहुत ही ज्यादा ताइम दे के बना रहा है और हर सीन पर बहुत ही अच्छे कांद किया गया है क्योंकि इसमें प्रभास होंगे क्रति सेनन भी होंगा सेफली खान चुकि नेगेटिव रोल प्ले करें और यह मुवी प्रेडिक्ट ड्रामा मुवी होने वाली है तो कहा जा रहा है कि इसमें राम प्रभास एक राम का रोल प्ले कर रहे है और इसमें सीस्ता का रोल प्ले करति सेनन करें और रावन का रोल प्ले यह सेफली खान कर रहे है तो यह बहुत हाई बज़ेड मुवी होने वारे है तो यह तहलका मचा देगी जैसे बहुपली यह नहीं था तहल का और इंको जरूरत भी इतनी बड़ी हिट की क्योंकि इंकी लास्ट मुवी आई थी साहो जो कि फ्लॉप हो इसके बाद आई वह राधेश्याम वह भी बॉक्स ऑफिस पे फेलियर रही तो इनका दोनों काफी जादा इंको मिरासा है तो अब इनको बड़ी इतनी बड़ी मुवी हीट क्योंकि उसका हर एक शॉर्ट पर्फेक्स बहुत ही बहुत ही काम किया गया था अजय देगवण ने आग लगा देथी इसकी पर उसका बैक्रांड बीजियम स्कोर मजा ही आगया थे तो उसका सिनमोग्राफिव और आउटस्टेंडिंग था तो इसके अधी पुरुष को भी तो बहुत डीपली काम किया गया यह मूवी बहुत ही बहुत ही चलने वाली है क्योंकि इसका बजट पांस और प्रस ही है तो और शैफली खान नेगेटिव रोल में है और प्रभास क्या होने वाला भी किसमें धमाल मत जाएगा पस एक रिक्व रोल होगा जब शैफली खान को बास सामने सामने हो इतनी हाइब बजट मुवी होने वाली इसे एफेक्स तगड़े होने वाले है और स्टोडी लान भूस तगड़ी है तो यह इंडिया की बड़ी बड़ी बजट मुवी होने वाले अब तक दे तो आप बताएगे आपको तुम्हें सब्सक्राइब नग्हार लोगी, बाता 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 है